नमस्कार मैं हूं फिजाकाजमी और आप देख रहे हैं वीके न्यूस दुनिया भर में पालतू जानवर पालने का शौक कई लोगों को होता है जिनका लगाव उनके जानवरों के प्रती इतना बढ़ जाता है कि वो इंसानों से भी जादा एहमियत जानवरों को देने लगते हैं लोग घरों में कुट्टे और बिल्लियों को पालना सबसे जादा पसंद करते हैं कई लोग तो फॉरन कंट्री से भी ऐसे जानवर मंग वाते हैं लेकिन कुछ लोगों में जानवरों को पालने की इतनी दिवानगी होती है कि वो घर में शेर जैसे जानवर भी पालने लगते हैं जी हाँ, कुछ ऐसा ही नजारा देखने को मिला पाकिस्तान में भी शेर के साथ पहले आप इस वयक्ती की ये तस्वीरे देखिए कैसे बैट पर बैठे इस शेर को ये वयक्ती अपने हातों से खाना खिला रहा है अब जरा इन दूसरी तस्वीरों पर नज़र डालिए जहां घर के सोफे पर ये वयक्ती बड़ी खुशी से शेर के साथ बैटा है यूँ तो तस्वीरों का ये नजारा किसी फिल्मी सीन से कम नहीं लग रहा है लेकिन जनाब ये कोई फिल्मी सीन नहीं बलकि हकीकत है अब आप भी ये सोच रहे होंगे कि जिस शेर को देखकर लोग काम चाते हैं दातों तले उंगली तबा लेते हैं उसके साथ आखिर ये वयक्ती इतनी आराम से कैसे बैटा है तो हम आपको बताते हैं कि शेर के सामने इस इंसान के होसले कैसे इतने बुलंद है तस्वीरों का ये नजारा पाकिस्तान के मुल्तान का है और शेर को पालने वाले वयक्ती का नाम है जुल्फेक जिनोंने शेर को पालतु बना कर घर में रख रखा है वो रोज शेर के साथ मॉर्निंग वॉक पर जाते हैं और उसी के साथ सोते भी हैं शेर से जुलफेक के परिवार को कोई परिशानी नहीं है। यहां तक कि जुलफेक का दो साल का बेटा भी शेर के साथ बड़ी प्यार से खेलता है। जुलफेक ने शेर को बबबर नाम दे रखा है। वो से कभी जनजीरों में भी बानके नहीं रखते। जुलफेग ने एक इंटर्वियों में बताया उन्होंने संबन्दित अथॉरिटी से शेर को घर में रखने की अनुमती ले रखी है बबबर को उन्होंने करीब 3 लाग रुपे में खरीदा था और उसे पालने में वो हर महीने करीब 2 लाग रुपे तक खरच कर देते हैं हाला कि वो ये नहीं बताते कि शेर उन्होंने कहां सी खरीदा था लेकिन उन्होंने बताया कि जब वो बबबर को लेकर आये थे तब उसकी उम्र महेज दो महीने की थी लेकिन अब पिछले 6 महीने से वो उनके साथ परिवार की एक सदस्सी के तोर पर रह रहा है जुल्फेक का कहना है कि शेर के घर में आने के बाद लोग दूर दूर तक उन्हें जानने लगे हैं आसपास में रहने वाले लोग सेलफी लेने के लिए उनके घर आते हैं यहां तक कि घर में बबबर के रहने के लिए अलग से जंगा बनी है घर के एक हिस्से में उसके लिए बेडरूम बनाया गया है जिसमें AC से लेकर हर सुविदा है तो देखा आपने पाकिस्तान के लोगों की जाबाजी अपनी पहचान बढ़ाने के लिए शेर को ही घर में पालने लगे हैं एक तरफ जहां पाकिस्तान अपने हालातों से बदहाल है वही दूसरी तरफ पाकिस्तान के लोग घर में शेर पाल रहे हैं पाकिस्तान के ऐसे लोगों पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं देश और दुनिया की तमाम बागे खबरों के लिए आप देखते रहें कि वीके न्यूज और वीडियो पसंद आया हो तो से लाइक करें शेर करें और हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हैं शुक्रिया